चलिए सभी लोगों का तो एग्जाम तो खत्म हो गया है, अब आप लोगों को टेंशन एकदम नहीं लेना है, परीक्षा खत्म हो गया, बिल्कुल एकदम कूल माइंड से आप लोग अपना आंसर आगे निकाल लीजिएगा क्वेश्चन पेपर और आंसर मिलाइएगा। ये set f है, एक मिनट साइज को थोड़ा बढ़ाने दीजिए और कलर भी थोड़ा सा यहाँ से ब्लू कलर ठीक रहेगा। हाँ चलिए यहाँ पे आपका set f है, सेट नंबर f है और सेकंड शिफ्ट का है। सेकंड, सेकंड सीटिंग में जो भी एग्जाम दिए होंगे, इससे पहले हम सभी सेट का वीडियो डाल दिए हैं, जाके आप प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिएगा, सभी सेट का वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा। जिसका वीडियो नहीं होगा आप कमेंट बताइएगा, हम वीडियो जरूर आपको दे देंगे, क्योंकि मेरे पास सभी पीडीएफ आ गया है। तो ये आपको एफ, एफ सेट है, सेट नंबर f है और सेकंड शिफ्ट का है, हिंदी का है। हिंदी आप लोग यहाँ देख लीजिएगा, सभी क्वेश्चन हम आपको कराएंगे यहाँ से। चलिए पहला क्वेश्चन है, और शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आप लोगों से, सब्सक्राइब करिएगा तो आपका कोई पैसा वैसा नहीं लगेगा, तो प्लीज सपोर्ट के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। शुरू में आप लोगों के सपोर्ट की ही जरूरत है, मेरे सब्सक्राइबर आप देख सकते हैं बहुत कम है, तो आप लोग सब्सक्राइब करके थोड़ा सा सपोर्ट दीजिए अपना। तो चलिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन शुरू किया जाए। पहला में बोला है कि शहर अब भी संभावना है, शहर अब भी संभावना है, मतलब ये किसने कहा था, ये किसकी कृति है, ये किसने कहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा अशोक वाजपेयी। जल्दी जल्दी हम आंसर मिलवाएंगे, आप लोग भी अपना टिक करते जाएंगे कि आपका कितना सही हुआ। सही आपको देख लेना है कितना नंबर आए, अगर जिनका कम नंबर आए उनको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। चलिए इसमें दूसरा क्वेश्चन है कि दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे एक मिनट, दूसरा थोड़ा सा हैंग कर रहा है। चलिए दूसरा हम देखिए कि दीवार में एक खिड़की रहती थी, दीवार में एक खिड़की रहती थी नामक उपन्यास किसका है, मतलब इस उपन्यास को किसने लिखा था, तो इस उपन्यास को लिखा था विनोद कुमार शुक्ला ने। विनोद कुमार शुक्ल इसका सही आंसर हो जाएगा, तीस-, ए, दूसरा का सी। तीसरा क्वेश्चन है, एक मिनट हमको देखने दीजिए, कट नहीं रहा है यहाँ से। तीसरा क्वेश्चन, चलिए एकदम बिल्कुल सही एकदम आ रहा है, फ्रेम में मतलब आ रहा है, जो वीडियो बन रहा है उसमें एकदम ही आ जा रहा है। तीसरा देखिए कह रहा है कि किसका जन्म संगीत प्रेमी परिवार में हुआ था, किसका जन्म संगीत प्रेमी परिवार में हुआ था, तो यतीन्द्र मिश्र का, यतीन्द्र मिश्र का जन्म संगीत प्रेमी परिवार में हुआ था, तीसरा का बी। आगे चौथा नंबर क्वेश्चन है कि अहिंसा दिवस किसके रूप में, किसके जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो अहिंसा के पुजारी थे Mahatma Gandhi, option number C, option number C हो जाएगा चौथा का बिल्कुल सही। पांचवा में है कि गुरु नानक ने किस धर्म का प्रवर्तन किया, गुरु नानक ने किस धर्म का परिवर्तन किया था, मतलब गुरु नानक सबको पता होगा सिखों के, सिखों के गुरु थे, यानी कि सिख धर्म इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, पांचवा का सी। आगे छठा नंबर में है कि अपने पदों में कृष्ण का लीला गान किसने किया, अपने पदों में कृष्ण का लीला गान किसने किया था, तो ये किया था रसखान ने, छुआ का सी हो जाएगा एकदम सही। सातवां में है कि घनानंद, घनानंद की भाषा थी ब्रज भाषा थी, घनानंद की भाषा कौन सी थी, तो ब्रज भाषा, बिल्कुल बी ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। आगे आठ नंबर में कि भारतेंदु युग के कवि कौन है, भारतेंदु युग, आठवां में कह रहा है भारतेंदु युग के कवि कौन है, तो प्रेमघन, प्रेमघन जो थे भारतेंदु युग के कवि हो जाएंगे, आठवां का एक। नौ नंबर में है कि किस कृति पर सुमित्रा नंदन पंत को।
भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। इनको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार चिदम्बरा पर मिला था, चिदम्बरा, यानी नौवा का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे दस में है कि निम्न में कौन राष्ट्र कवि है? निम्न में कौन राष्ट्र कवि है? तो दसवा का सही आंसर हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर राष्ट्र कवि हैं, ऑप्शन नंबर डी इनमें से सही हो जाएगा। आगे ग्यारह नंबर में है कि अत्यंत शब्द में कौन उपसर्ग है? अत्यंत शब्द में कौन सा उपसर्ग है? उपसर्ग से बहुत क्वेश्चन है, एकदम आसान आसान क्वेश्चन है। तो अत्यंत में अति उपसर्ग है, अति धन्यंत हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए इसका एकदम सही है, ग्यारह का। बारह देखिए, कह रहा है कि परा उपसर्ग में निर्मित शब्द है, परा उपसर्ग में निर्मित शब्द कौन है? तो पराभव, पराभव ऑप्शन नंबर सी एकदम सही हो जाएगा, बारह का सी। आगे तेरह है, सजावट शब्द में कौन प्रत्यय है? प्रत्यय पूछ रहा है इसमें कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? तो तेरह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आवट प्रत्यय बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चौदह है कि खिलाड़ी शब्द में प्रत्यय है, खिलाड़ी शब्द में कौन सा प्रत्यय है? खिलाड़ी में प्रत्यय, प्रत्यय और उपसर्ग से बहुत क्वेश्चन है, इसमें खिलाड़ी से पूछा है तो खिलाड़ी में आड़ी प्रत्यय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी एकदम सही हो जाएगा। आगे पंद्रह नंबर में क्वेश्चन है कि लड़का शब्द में कौन सा प्रत्यय है? खाली प्रत्यय पूछा है, मतलब बहुत आसान हिंदी का पेपर दे दिया है, तो लड़का शब्द में हो जाएगा इसमें आ का प्रत्यय, यानी कि पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एकदम सही। सोलह नंबर क्वेश्चन में है कि जो लोग परिश्रम कर, करेंगे, जो लोग यहाँ पे है, जो लोग परिश्रम करेंगे उन्हें सफलता अवश्य मिलेगी, उन्हें सफलता अवश्य मिलेगी, किस वाक्य का उदाहरण है? ये किस वाक्य का उदाहरण हो? तो ये हो जाएगा मिश्र वाक्य का, मिश्र वाक्य का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एकदम सही। आगे सत्रह नंबर में है कि अस-, असहायों की सहायता करने वाले आप सर्वत्र प्रतिष्ठित हैं, किस पदबंध का उदाहरण है? किस पदबंध का उदाहरण है? तो क्रिया पदबंध का ये उदाहरण है, सत्रह का हो जाएगा डी ऑप्शन। आगे अठारह नंबर में है कि निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य कौन है? तो ये पूरा वाक्य आप लोग पढ़ दीजिएगा जितना जितना दिया है इसमें, बाकी ए ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा, अठारह का ए एकदम सही है। आगे है उन्नीस में कि निम्न में कौन वाक्य भाववाचक का उदाहरण है? निम्न में कौन वाक्य भाववाचक का उदाहरण है? तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी, राधिका से सोया नहीं जाता, इसमें भाव व्यक्त कर रही है राधिका कि मुझसे सोया नहीं जाता, उन्नीस का सी। आगे बीस में है कि अग्नि का पर्यायवाची है, अग्नि का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? धूमकेतु, धूमकेतु, अग्नि का पर्यायवाची धूमकेतु। आगे इक्कीस में है कि निम्न में कौन उष्म व्यंजन है? निम्न में कौन उष्म व्यंजन है? तो उष्म व्यंजन आपको सौ हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बाईस में है कि महाधन औषध है, महाधन औषध, इसको जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? तो महौषध, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, बाईस का डी। तेईस में है कि अत्युत्तम शब्द का संधि विच्छेद क्या है? अतिधन उत्तम, कहाँ है? अतिधन उत्तम डी में भी है। देखिए बी में भी अतिधन उत्तम है, लेकिन ये दीर्घई टी है तो ये गलत हो जाएगा, हर सही होता है ऑप्शन नंबर डी, तो इसका एकदम सही है। आगे चौबीस देखिए, चौबीस में है कि निम्न में कौन गुण स्वर संधि का उदाहरण है? निम्न में कौन गुण स्वर संधि का उदाहरण है? तो महेंद्र, महेंद्र गुण स्वर संधि का उदाहरण है, चौबीस का हो जाएगा ए।
आगे पच्चीस है कि से प्लस अन्य पदों की संधि है, मतलब इसको जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, इसको जोड़िएगा तो बनेगा शयन, शयन बनेगा। ये, ये देख के ये वाला टेक लगाए होंगे जो उनका गलत हो जाएगा, ये बनेगा शयन, यानी पच्चीस का डी। छब्बीस है कि निम्न में कौन विसर्ग संधि का उदाहरण है, निम्न में कौन विसर्ग संधि का उदाहरण है, तो अहंकार, अहंकार जो है विसर्ग संधि का उदाहरण है। हम बता दें कि ये एफ सेट है, इससे पहले हमने सभी सेट डाल रखा है वीडियो में, आप जाके जिनका जो भी होगा वो जाके देख लेंगे। आगे है सत्ताईस नंबर में कि शुद्ध शब्द है, मतलब इनमें से कौन शुद्ध शुद्ध है ये पूछ रहा है, तो आपको शुद्ध हो जाएगा आगामी, आगामी हो जाएगा शुद्ध शब्द। आगे अट्ठाईस है कि सोहन, अट्ठाईस में बोल रहा है कि सोहन मोहन को रुपए देता है, यानी सोहन कर्ता हो गया, कर्म को यानी कि मोहन को, तो कौन सा कर्म, कर्ता ने कर्म को, यानी कर्म इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। कह रहा है किस कारक का उदाहरण है, तो ऑप्शन नंबर बी एकदम सही है। आगे है कि सीता छत से कूद पड़ी, सीता छत से कूद पड़ी, मतलब छत से सीता अलग हो गई, किस कारक का उदाहरण है, तो जब भी अलग होगा आपादान, अलग होगा तो आपादान, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उनतीस का सही। तीस में है, तीस देख लीजिएगा, कह रहा है एक अशुद्ध शब्द है, इनमें से कौन अशुद्ध है, पृष्ठ एकदम सही है, अर्चना भी सही है, पुण्य भी सही है, प्रशंसा ऐसे नहीं लिखा जाता है तो ये हो जाएगा गलत, तीस का बी गलत हो जाएगा, यानी बी सही हो जाएगा, तीस का आंसर में हो जाएगा बी। आगे इकतीस है कि मगम्मा किसके लिए मिठाई रखी थी, मगम्मा जो है, मगम्मा किसके लिए मिठाई रखी थी, इसका आंसर आप लोग हमको बता दीजिए, इसका आंसर बता दीजिए, इन्हीं दोनों में से कोई एक होगा। अब पोता होगा कि रंपा, आप लोग बताइएगा, आप लोग इसका बताइएगा, हमको थोड़ा सा इसमें डाउट लग रहा है, आप बताइएगा। आगे तैतीस है कि मदुरै को अंग्रेज किस नाम से पुकारते थे, मदुरै को अंग्रेज मदुरा कहते थे, अंग्रेज मदुरा कहते थे, ऑप्शन नंबर सी बत्तीस का एकदम सही हो जाएगा। आगे तैतीस है, तैतीस यहाँ पे ढहते विश्वास कहानी में कैसी समस्या का वर्णन है, ढहते विश्वास कहानी में कैसी समस्या का वर्णन है, तो बाढ़ की समस्या इसमें वर्णन है, तैतीस का हो जाएगा सी। चौंतीस में है कि दही वाली मगम्मा किस भाषा की कहानीकार है, तो कन्नड़, यानी ऑप्शन नंबर डी, चौंतीस का हो जाएगा डी, चौंतीस का डी। पैंतीस है कि सीता के पुत्रों के नाम क्या थे, सीता के मतलब जो जो लड़का थे उसके पुत्रों का नाम क्या था, तो इसमें हो जाएगा कैलाश, नारायण एवं बिरजू, तीन गो लड़का था, ऑप्शन नंबर बी इसका एकदम सही हो जाएगा। छत्तीस नंबर में है कि किसका वातावरण वल्ली अमाल को भयभीत कर दिया, मतलब किसका वातावरण वल्ली अमाल, वल्ली अमाल को भयभीत कर दिया, तो अस्पताल का, किसका, अस्पताल का, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एकदम सही, छत्तीस का सी। सैंतीस है कि राधा, राधा किसकी पत्नी है, राधा किसकी पत्नी है, तो कैलाश की, राधा किसकी पत्नी है, कैलाश की, सही आंसर हो जाएगा। अड़तीस में है कि मैक्स मूलर ने सर्वविध संपन्न, सर्वविध संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य परिपूर्ण किस देश को माना है, मतलब कि किस देश में ये सभी चीजें हैं, तो भारत, भारत हमारा भारत, भारत प्यारा भारत सबसे महान है, यानी अड़तीस का सी एकदम सही हो जाएगा। ये बुक में भी है और ये मैक्स मूलर के अनुसार भी है, ठीक, तो अड़तीस का सी एकदम सही है। उनचालीस, सहनाई को सुधीर वाद्यों में किसकी उपाधि मिली है?
संतु मछली लेकर क्यों भागा? एक आवाज़ यहाँ पे कट गया था शायद। हाँ देखिए, सहनाई को सुधीर वाद्यों में किसकी उपाधि मिली? तो शाह शाह की उपाधि मिली थी, ऑप्शन नंबर सी एकदम सही हो जाएगा। आगे एक चालीस में है कि संतु मछली लेकर क्यों भागा? तो कुएँ में डालने के लिए, कुएँ में डालने के लिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही। इकतालीस है कि गधा का पर्यायवाची पर्यायवाची और विलोम में अंतर होता है, विलोम होता है इसके उल्टा, पर्यायवाची मतलब इसी के जैसा, तो ये हो जाएगा बैसाख खंडन, बैसाख खंडन यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अरे यहाँ पर एक सेकंड रुकिए आप लोग, हाँ इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एकदम सही। आगे है बयालीस में कि राधा गई होगी, राधा शायद गई होगी, तो वर्तमान में गई होगी, होगी ज़रूर, लेकिन कौन सा किसका उदाहरण हो जाएगा? तो सामान्य वर्तमान का ये उदाहरण है। आगे तैतालीस में है कि जानने का इच्छा यानी जिज्ञासा, जानने की इच्छा के लिए एक शब्द का रहे तो जिज्ञासा, ऑप्शन नंबर सी। चौवालीस में है कि जो देने योग्य हो तो दे, ऑप्शन नंबर सी चौवालीस का। आसान आसान है सभी क्वेश्चन, आराम से आप लोग किए होंगे। पैंतालीस में है कि खून पसीना एक करना, कड़ी कठिन परिश्रम करना, एकदम हलवा हलवा क्वेश्चन पूछा है पैंतालीस का सी। छियालीस है कि अपना उल्लू सीधा करना मतलब अपना काम बना लेना, यानी कि छियालीस का ए, पैंतालीस का सी था, छियालीस का ए हो गया। सैंतालीस डिबिया शब्द का बहुवचन, डिबिया, डिबिया यानी बहुत सी डिबिया हो जाएगा, यानी डिबियाएँ, डिबिया बहुत सी डिबिया, यानी ऑप्शन नंबर डी। अड़तालीस में है, अड़तालीस यहाँ आ गया कि शोकग्रस्त शब्द में कौन सा समास है? शोकग्रस्त शब्द में तत्पुरुष समास है, शोकग्रस्त में तत्पुरुष समास, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एकदम सही। तिरालीस में, उनचास में है, अड़तालीस हो गया, उनचास देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन शब्द आपादान तत्पुरुष समास का उदाहरण है? निम्नलिखित में कौन शब्द आता आपादान तत्पुरुष का उदाहरण है? तो सर्वग्राप्त, सर्वप्राप्त, सर्वप्राप्त ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एकदम सही। पचास में है कि यथार्थ शब्द में कौन सा समास है? यथार्थ शब्द में कौन सा समास है? तो अब यही भाव समास आपको ऑप्शन नंबर ए एकदम सही है। इक्यावन में कि निम्नलिखित में कौन शब्द अवयव है? निम्नलिखित में कौन शब्द अवयव है? तो इक्यावन का सही ऑप्शन हो जाएगा डी, अतएव, अतएव इसमें एकदम सही हो जाएगा इक्यावन का। बावन है कि उसने नहाकर भोजन किया, उसने नहाकर भोजन किया, इस वाक्य में नहाकर, नहाकर कौन क्रिया है? नहाकर कौन क्रिया है? तो पूर्वकालिक क्रिया इसमें है, यानी बावन का ऑप्शन नंबर ए एकदम सही हो जाएगा। तिरपन है कि भूख शब्द है, तिरपन है कि भूख शब्द है स्त्रीलिंग, भूख शब्द कौन सा शब्द है? तो स्त्रीलिंग शब्द है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। तिरपन है कि लोटा शब्द है, लोटा शब्द है, इसमें स्त्रीलिंग पुल्लिंग नहीं, दूसरा चीज बताना है, तो इसमें लोटा शब्द आपको हो जाएगा ए तत्सम, ऑप्शन नंबर ए, यानी चौवन का ए। पचपन में है कि हरिद्रा शब्द है, पचपन में कह रहा है कि हरिद्रा शब्द है तो हरिद्रा हो जाएगा तद्भव, यानी पचपन का बी। छप्पन में कह रहा है कि अजायब, अजायब, अजायब कौन शब्द है? पचपन में है कि अजायब कौन सा शब्द है? तो तद्भव, ये तद्भव इसका सही हो जाएगा। संतावन में है कि ऐसे शब्द जो दो शब्दों के मेल से बने हैं और जिनके खंड सार्थक हो उन्हें क्या कहा जाता है? संतावन में कहा जाएगा उनको इसमें यौगिक शब्द, यौगिक शब्द।
देखिए इसमें थोड़ा सा यहाँ से पचपन देखिए, पचपन में तो ठीक है, छप्पन अजायब है, अजायब शब्द कौन सा हो जाएगा? तो देशज हो जाए, देशज, ये बी ऑप्शन गलत है, यहाँ पे थोड़ा सा हम गलत इसको टिक करवा दिए, इसका बी नहीं होगा, इसका सी ऑप्शन एकदम सही है, देशज, देशज होगा, वहीं तो कहीं कुछ उसमें अलग लग रहा था। आगे देखिए संतावन का तो ये बिल्कुल सही है, बी। अंठावन, अंठावन में है कि पंकज शब्द है, पंकज शब्द क्या है? तो पंकज शब्द आपको हो जाएगा इसमें योगरूढ़ शब्द, पंकज योगरूढ़ शब्द है, अंठावन का सी एकदम सही है। उनसठ में है कि अथाह शब्द कौन सा उपसर्ग है? अथाह शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो अथाह शब्द में अ उपसर्ग है, अथाह शब्द में अ उपसर्ग, ऑप्शन नंबर सी एकदम सही हो जाएगा। साठ है कि अधिराज शब्द में कौन उपसर्ग है? अधिराज शब्द में अधि उपसर्ग है, कौन सा? अधि, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही। इकसठ है कि मानवीय, हाँ, यहाँ पे इकसठ में देखिएगा थोड़ा सा, यहाँ पे इकसठ में कि मानवीय विभीषिका का चित्रण, विभीषिका का मतलब होता है कि मानव को जिससे बहुत ज्यादा हानि हुआ है। तो हिरोशिमा में आप सबको पता है कि परमाणु बम गिरा था, परमाणु बम से लाखों लोग मरे थे और ये अमेरिका ने गिराया था। दोनों बम का नाम लिटिल बॉय और फैटमैन था। तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हिरोशिमा। बासठ में एक वृक्ष की हत्या शीर्षक, तो वृक्ष हो जाएगा, चौकीदार बनकर हरदम खड़ा रहता था चौकन्ना, तो ये हो जाएगा सी। आगे है तिरसठ में, तिरसठ में क्या है देखिए, घूमता आईना, झूमता नहीं घूमता है, घूमता आईना शीर्षक के स्तंभ लेखक किसने किया, मतलब किसने लिखा था? तो तिरसठ का आपको हो जाएगा वीरेंद्र डंगवाल, ऑप्शन नंबर सी। चौसठ है कि कवयित्री अनामिका के अनुसार चौखट्टे में क्या नहीं आता, तो ऑप्शन नंबर ए यानी चौसठ का ए हो जाएगा, क नहीं आता चौखट्टे में। आगे है पैंसठ में कवि जीवनानंद दास किसका हंस बनना चाहते हैं? कवि जीवनानंद दास कृषक का हंस बनना चाहते हैं, ऑप्शन नंबर ए। छियासठ है कि रेनर मारिया रिल्के की काव्य शैली कैसी है? रेनर मारिया रिल्के की काव्य शैली गीतात्मक है, गीतात्मक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सड़सठ में कि हिंदी कविता में प्रयोगवाद का सूत्रपात किसने किया? तो ये किया था अज्ञेय ने, क्या किया था? अज्ञेय ने ये किया था। आगे हो जाएगा अड़सठ में, अड़सठ कह रहा है कि सिखों के पांचवें गुरु कौन है? सिखों के पांचवें गुरु कौन है? तो गुरु अर्जुन देव एकदम सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उनसठ में एक मथुरा और वृंदावन पर ये मीर के मीर मुंशी के सिपाहियों ने ये किया था, हम धावा किया था, यानी हमला करवाया था। आगे है सत्तर में कि रसखान किस छंद से सिद्ध थे? रसखान किस छंद से सिद्ध थे? तो सवैया, सवैया को ये गाते थे। इकहत्तर में कि भारत सौभाग्य नाटक नामक, भारत सौभाग्य नामक नाटक के नाटककार कौन है? तो इसके नाटककार थे आपको हो जाएगा बद्री नारायण चौधरी, यानी इन्हीं को प्रेमघन कहा जाता है, प्रेम प्रेमघन, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इकहत्तर का बिल्कुल सही। बहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए इसमें है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को उनकी किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था? तो आलोक पर्व, आलोक पर्व पर इनको मिला था। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन में देखिएगा।
टकसाल, टकसाल शब्द का अर्थ क्या है? जहाँ सिक्के ढल ढ, ढलते हैं, जहाँ सिक्के ढाले जाते हैं उसको टकसाल बोला जाता है, ऑप्शन नंबर बी। आगे है चौहत्तर में कि किसे बाबा साहेब के नाम से जाना जाता है? तो ये छोटा बच्चा को भी पता होगा कि भीमराव अंबेडकर को। आगे पचहत्तर है कि सेन साहब की कितनी लड़कियाँ थी? सेन साहब की कितनी लड़कियाँ थी? तो पाँच लड़कियाँ थी। पचहत्तर का सही आंसर आपको ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। छिहत्तर में है कि स्थापत्य की उत्तर भारत में, हाँ यहाँ पे देखिएगा क्या है, छिहत्तर, पचहत्तर हो गया, छिहत्तर। स्थापत्य की उत्तर भारत में एक विशेष शैली को क्या कहा जाता है? मतलब स्थापत्य मतलब ये मंदिर के बारे में कह रहा है कि जो उत्तर भारत में मंदिर बनते हैं वो किस शैली में बनते हैं? तो उत्तर भारत में नागर शैली में मंदिर बनते हैं और दक्षिण भारत में होते हैं द्रविड़ शैली में। तो यहाँ पे आपको सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सतहत्तर है कि बहादुर बहादुर शीर्षक कहानी में कौन अपने शरीर की मालिश बहादुर से करवाता था? तो किशोर, ये किशोर करवाता था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। आगे तिहत्तर सेवेंटी थ्री में है कि टेनिसन किस भाषा के कवि थे? तो इसमें हो जाएगा अंग्रेजी, टेनिसन अंग्रेजी भाषा के कवि थे। आगे है उन्यासी सेवेंटी नाइन में, वीडियो देखिए अब खत्म होने वाला है, आप लोगों से रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आपका सब्सक्राइब करने से एक रुपया आपका एक्स्ट्रा नहीं लगेगा, आप सब्सक्राइब कीजिएगा तो हमको थोड़ा सा अच्छा लगेगा, तो आप प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आगे है सेवेंटी नाइन, यहाँ पे मिला लीजिएगा आप लोग। इसमें है कि Hindustan dance music, Hindustani dance music नामक स्कूल किसका था? तो रश्मि जी का था, ये रश्मि जी का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। आगे है अस्सी नंबर, कितने साल की अवस्था में पंडित बिरजू महाराज की शादी हुई थी? तो ये हो जाएगा अठारह साल की अवस्था में, ऑप्शन नंबर सी एकदम सही हो जाएगा। ये मत सोचिएगा कि हम काट रहे हैं, क्योंकि एक क्लिक करेंगे पूरा मिट जाएगा, इसीलिए हम काटे थे। तो चलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे इक्यासी है कि हिंदी में उद्धरण चिन्ह के कितने रूप है? तो दो रूप है, इक्यासी का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी नहीं ए, दो ए में है तो ए हो जाएगा एकदम सही। बयालीस है कि शब्द बोलते समय अर्थ का उच्चारण की स्पष्टता के लिए जब हम किसी अक्षर पर विशेष बल देते हैं तब इस क्रिया को क्या कहते हैं? तब इस क्रिया को बोला जाता है बालाघात, ऑप्शन नंबर बी। तिरासी है कि गिरोह शब्द में कौन सी संज्ञा है? गिरोह शब्द में समूहवाचक संज्ञा है, ऑप्शन नंबर डी, तिरासी का डी। चौरासी में है कि नियम, नियम शब्द क्या है? नियम कानून ये सब नियम स्त्रीलिंग है, कानून नहीं, नियम स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंगी है, यानी ऑप्शन नंबर बी चौरासी का। पचासी आपको यहाँ पे है, पचासी देखिएगा, पचासी यहाँ आगे चला गया, पचासी यहाँ पे है कि कह रहा है कि प्रशिक्षण शब्द क्या है? प्रशिक्षण शब्द पुल्लिंग हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे छियासी में है कि रोटी शब्द क्या है? रोटी शब्द क्या है? तो रोटी हो जाएगा स्त्रीलिंग, रोटी शब्द स्त्रीलिंग बी, छियासी का बी। सतासी है कि दाल में कुछ गिर गया, दाल में कुछ गिर गया, इस वाक्य में कुछ, इस वाक्य में कुछ किस सर्वनाम का उदाहरण है? इस वाक्य में कुछ किस सर्वनाम का उदाहरण है? तो अनिश्चयवाचक, पता नहीं है कि क्या गिरा है लेकिन कुछ ना कुछ गिर गया है, यानी वो निश्चित नहीं है, तो अनिश्चयवाचक इसका सही आंसर हो जाएगा। ये ऑप्शन इसमें गलत लगाया गया है। आगे अठासी देखिए, अठासी में है, सोहन मुझसे किताब लिखाता है, सोहन मुझसे किताब लिखाता है, किस क्रिया का उदाहरण है? तो ये क्रिया आपको बताना है, तो किस क्रिया का उदाहरण हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपको इच्छा बोधक क्रिया का उदाहरण हो जाएगा। आगे है 89 में कि आत्मा शब्द का विलोम क्या होगा? तो आत्मा का विलोम परमात्मा। 90 में है कि गुप्त शब्द का विलोम क्या है? तो गुप्त मतलब होता है छिपा कर रखना और प्रकट का मतलब आगे दिखा देना, यानी कि गुप्त का विलोम हो जाएगा प्रकट। आगे इक्यानवे नंबर क्वेश्चन में है, निम्न में कौन द्विगु समास का उदाहरण नहीं है? ये नहीं है कह रहा है, तो नहीं है तो आशातीत, आशातीत में ये नहीं है। बानवे देखिए कह रहा है कि लड़ाई शब्द में कौन प्रत्यय है? लड़ाई, लड़ाई, आई, option number C, option number C बानवे का। तिरानवे में है कि झूला शब्द में प्रत्यय है, झूला शब्द में प्रत्यय क्या है? तो आ प्रत्यय, लास्ट में आ आ रहा है तो आ प्रत्यय सही हो जाएगा। चौरानवे है कि दस हाथ है जग, दस हाथ जग में कौन विशेषण है? कौन विशेषण है इसमें? तो इसमें आपको विशेषण है निश्चित परिणाम बोधक। पंचानवे मिलाइएगा, कह रहा है कि देवर्षि, देवधन ऋषि, देवधन ऋषि जहां पे भी हो आपका सही हो जाएगा, तो पहले में ही है देवधन ऋषि, इसका सही हो जाएगा। पंचानवे में है कि हिंदी में अनुनासिक वर्णों की संख्या कितनी है? हिंदी में अनुनासिक वर्णों की संख्या पांच है, ऑप्शन सी। आगे है ज का उच्चारण स्थान, ज का उच्चारण स्थान तालु, ज बोलिएगा तो जीभ जाके आपके तालु में ठेक रहा है ज, तो इसका सही आंसर हो जाएगा तालु। आगे है अंठानवे, अंश शब्द का विशेषण है, अंश शब्द का आंशिक, अंश शब्द का विशेषण क्या होना चाहिए? आंशिक, तो आंशिक ऐसे नहीं लिखा जाता है, आंशिक लिखा है ऐसे, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही। निन्यानवे में है कि निम्न में कौन महाप्राण व्यंजक है? इसमें महाप्राण व्यंजक बताना है तो ठ हो जाएगा, निन्यानवे का ए यानी कि ठ। सौ में निम्न में कौन अघोष वर्ण है? अघोष वर्ण, तो इसमें छ है जो अघोष वर्ण है। तो ये थे आपके सौ ऑब्जेक्टिव, इधर से सब सब्जेक्टिव है, तो ऑब्जेक्टिव का ही आपको बताना था, ऑब्जेक्टिव का सारा आंसर हो गया। जो भी क्वेश्चन डाउट लगे आप कमेंट करके पूछिएगा, हम जरूर आपको आंसर देने का प्रयास करेंगे। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।